हेलो, इस वीडियो में आज हम स्कैनर के टाइप्स के बारे में जानेंगे। Types of scanner, scanner कितने प्रकार का होते हैं इसके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे दिया गया है flatbed scanner. इसकी डेफिनेशन है, ये एक ऑप्टिकल स्कैनर है जो आपके डॉक्यूमेंट की स्कैनिंग के लिए पेपर, फोटोग्राफ, बुक या अन्य वस्तु की शीट को रखने के लिए एक पाट कांच की सतह का उपयोग करता है। हम इसे सिर्फ flatbed के नाम से भी जानते हैं। यह हमारे डॉक्यूमेंट के सभी एलिमेंट को कैप्चर करने के लिए सक्षम है। आपको अपने डॉक्यूमेंट को स्कैन करने के लिए ग्लास के ऊपर रख देना है और फिर इसके ढक्कन को बंद कर देना है। जिस तरह से ये डॉक्यूमेंट को स्कैन करते हैं वह ये है कि इमेज प्राप्त करने के लिए डॉक्यूमेंट के नीचे एक मैकेनिज्म रोल करता है। कुछ ऐसी भी flatbed scanner बाजार में उपलब्ध हैं जिसमें ऑटोमेटिक डॉक्यूमेंट फीडर और वायरलेस या ब्लूटूथ कनेक्टिविटी जैसी अतिरिक्त सुविधाएं भी होती हैं। उच्च प्रोसेसिंग क्षमता की आवश्यकता वाले व्यवसाय के लिए flatbed एक बटन के एक क्लिक के साथ किसी भी डॉक्यूमेंट को स्कैन कर सकता है। Flatbed यूज़र द्वारा सबसे अधिक उपयोग किए जाने वाले स्कैनर की श्रेणी में आते हैं। तो जो flatbed scanner होता है वो देखने में ऐसा होता है, इसको flatbed scanner बोला जाता है। इसके बाद अगला स्कैनर है handheld scanner. ये एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जिसका इस्तेमाल हम अक्सर फिजिकल डॉक्यूमेंट को डिजिटल फॉर्मेट में बदलने के लिए करते हैं। इसे नेटवर्क के भीतर डिजिटल रूप से एडिट, ट्रांसफ़र या ईमेल किया जा सकता है। Handheld scanner bar code को रीड कर सकता है, रेड या इंफ्रारेड लाइट के साथ कोड पैटर्न को डिटेक्ट कर सकता है। इसमें एक वास्तविक रीडिंग यूनिट और डाउनस्ट्रीम डिकोडिंग यूनिट होती है। डिकोडिंग यूनिट को लगभग सभी प्रकार के डिवाइस में रीडिंग यूनिट में एकीकृत किया जाता है। इसका इस्तेमाल अधिकतर रिटेल, लॉजिस्टिक्स और उद्योगों में किया जाता है। जो handheld scanner होता है वो देखने में ऐसा होता है, इसको handheld scanner बोला जाता है। इसके बाद अगला स्कैनर है drum scanner. इसका उपयोग मुख्य रूप से किसी इमेज से हाई रेजोल्यूशन को कैप्चर करने के लिए किया जाता है। स्कैन की जाने वाली वस्तु से प्रकाश को अलग-अलग ब्लू, रेड और ग्रीन के बीमों में स्प्लिट किया जाता है, जिसमें इमेज स्टिक होती है। फोटोग्राफ और पारदर्शिता को एक स्पष्ट सिलेंडर में फिट किया जाता है जो स्कैनिंग ऑपरेशन के दौरान 1000 आरपीएम से अधिक की गति से घूमता है। एक लाइट सोर्स जो एक पिक्सल पर फोकस होता है उस ड्रम पर बीमित किया जाता है और एक समय में ड्रम को एक लाइन के नीचे लाया जाता है। drum scanner को नियमित flatbed का जबरदस्त अपग्रेड संस्करण माना जाता है। इस प्रकार के स्कैनर का प्रोडक्शन केवल कुछ ही कंपनी करती है।
तो जो drum scanner होता है वो देखने में ऐसा होता है, इसको drum scanner बोला जाता है। इसके बाद अगला स्कैनर है photo scanner. ये भी एक प्रकार का ऑप्टिकल स्कैनर है जिसे मुख्य रूप से फ़ोटोज़ को स्कैन करने के लिए बनाया गया है। अपने फ़ोटो को स्कैन करने के लिए आप इसके ढक्कन को उठाते हैं जिस पर आप अपनी फ़ोटो रखते हैं। ये सामान्य उद्देश्य के स्कैनर से छोटे होते हैं, लेकिन ये हाई रेजोल्यूशन प्रदान करते हैं। ये 300 DPI या हाई रेजोल्यूशन के फ़ोटोग्राफ्स को स्कैन कर सकता है। कुछ high end photo scan negative और स्लाइड को भी स्कैन कर सकते हैं। अगर आप फ़ोटो कलेक्शन के एक शौकीन हैं तो आप अपने प्रिंट और फिल्म को डिजिटाइज करने के लिए फ़ोटो स्कैनर की ओर रुख कर सकते हैं। जो photo scanner होता है वो ऐसा देखने में होता है, इसको photo scanner बोला जाता है। इसके बाद अगला है बुक स्कैनर। ये एक प्रकार का ओवरहेड स्कैनर है। विशेष रूप से इन्हें किताबों या पत्रिका के स्कैनिंग करने के लिए बनाया गया है। एक बी आकार का क्रीडल्स जिस पर किताबों की रीढ़ को, को बिना काटे किताबें रखी जाती हैं। दो ओवरहेड कैमरे पेज के हर हिस्से को एक के बाद एक कैप्चर करते रहते हैं। प्रत्येक पेज को पुस्तक के मेंशन्ड पेज संख्या के क्रम में स्टोर किया जाता है। इन स्टोर्ड इमेज को बल्क क्लीनिंग टूल का उपयोग करके पोस्ट प्रोसेस किया जाता है, जिसके बाद इसमें एक पीडीएफ बनाया जाता है। इसे नॉन डिस्ट्रक्टिव के नाम से भी जाना जाता है। तो जो बुक स्कैनर होता है वो देखने में ऐसा होता है, इसको बुक स्कैनर बोला जाता है। इसके बाद है big format scanner. इसका उपयोग बड़े आकार के डॉक्यूमेंट को स्कैन करने के लिए किया जाता है। सिविल ठेकेदार, आर्किटेक्ट, मैप लिस्टर और बिल्डिंग कंस्ट्रक्टर इत्यादि इन्हीं का उपयोग करते हैं। तो बिग फॉर्मेट स्कैनर जो है वो देखने में ऐसा होता है, इसको big format scanner बोला जाता है। इसके बाद अगला स्कैनर है शीट फीड स्कैनर। हम इसे ऑटोमेटेड डॉक्यूमेंट या एडीएफ स्कैनर के नाम से भी जानते हैं। ये एक डिजिटल इमेजिंग सिस्टम है जिसे विशेष रूप से पेपर की एक शीट को स्कैन करने के लिए बनाया गया है। इसका उपयोग व्यवसायों द्वारा ऑफिस के डॉक्यूमेंट्स को स्कैन करने के लिए किया जाता है। ये बुक्स और अन्य मोटी वस्तुओं को स्कैन नहीं कर पाता है। तो जो शीट फीड स्कैनर होता है वो देखने में ऐसा होता है, इसको शीट फीड स्कैनर बोला जाता है। इसके बाद अगला स्कैनर है bar code scanner. इसे पीओएस स्कैनर भी कहा जाता है। इसका उपयोग बार कोड से डेटा इनपुट करने के लिए किया जाता है। दुकानों में अधिकांश प्रोडक्ट पर बार कोड होते हैं।
बारकोड रीडर उन लाइनों पर प्रकाश की किरण को प्रतिबंधित करने का काम करते हैं जो बार कोड बनाती है और परिवर्तित प्रकाश की मात्रा की पहचान करती है। इसका उपयोग दुकानों के प्रोडक्ट कोड को स्कैन करने के लिए किया जाता है। बार कोड स्कैनर जो होता है वो ऐसा दिखने में होता है, इसको bar code scanner बोला जाता है। तो ये स्कैनर की टाइप्स थी। तो इस वीडियो में हमने स्कैनर की टाइप्स के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल।